हेलो एवरीवन, देखिए क्लास एट का ना साइंस का पेपर है आपका एक तारीख को और फिर दो तारीख को मॉर्निंग इवनिंग शिफ्ट का। और इसमें आपको जो मैं क्वेश्चन आंसर दिखाऊँगा ना लेसन वाइज मतलब चैप्टर वाइज दिखाऊँगा, पार्ट वन पार्ट टू, और जितने भी मैं आपको क्वेश्चंस आंसर दिखाऊँगा ना, और ये हिंदी मीडियम में रहेंगे। अगर आप इंग्लिश मीडियम में कहेंगे तो इंग्लिश मीडियम में आपको प्रोवाइड कर दूँगा। ये जो मैं अभी जो भी आपको दिखाऊँ सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आपके पेपर में आ सकते हैं। ये मैचिंग आप देख रहे हैं ना, तो ये भी आपके पेपर में आ सकती है। कुछ भी स्किप मत करना, पूरी वीडियो देखना। अगर आप इस वीडियो को 10-15 मिनट 20 मिनट भी दे देंगे तो आपको जो है ना बहुत सारी नॉलेज मिलेगी। आपकी जो प्रिपरेशन है आपको पता चलेगा, आपने कुछ नहीं पढ़ा तो आप इनमें से पढ़ेंगे, जो लैंग्वेज पढ़ेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। ठीक है, क्वेश्चन ये बहुत बार आता है कि खरीफ की फसल कौन सी है, रबी की फसल कौन सी है, तो ये याद कर लेना आप। ठीक है, बाकी ये क्वेश्चंस हैं, इनको पढ़ो। ठीक है, इनको इसका आंसर पढ़ो, तो आपके क्या होगा दिमाग में थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे बैठेगी चीज़ें, जिससे कि आपकी जो है नॉलेज भी इंक्रीज़ होगी और आपके पेपर में जो है ना जो भी क्वेश्चंस आई हैं आराम से उसको कर सकते हो आप। ठीक है, और ये जो आप देख रहे हैं ना उर्वरक और खाद, इनको भी स्किप मत करना, इसमें अंतर के लिए भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं। ठीक है, अंतर या डेफिनेशन में पूछ लेता है तो ये भी आप कर लो। सिंचाई किसे कहते हैं, जितने भी आपको क्वेश्चन दिखा रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इतना इतना बड़ा बड़ा लिखा है, अगर आप उसको दो चार लाइनें ही पढ़ लेंगे ना आपको थोड़ा समझ आ जाएगा कि आपको करना क्या है, उस जो क्वेश्चन है उसमें लिखना कैसे है। ठीक है, इसमें विधि भी बताई हुई है, अगर ज़्यादा नंबर का आता है तो आप विधि भी लिखेंगे तो आपके फुल मार्क्स मिल जाएंगे आपको। ठीक है, अब जैसे इन्होंने बोला कि यदि गेहूं की खरीफ ऋतु में उगाया जाए तो क्या होगा, तो उस पर आपको चर्चा लिखनी है। थोड़ा बहुत पढ़ लोगे तो फिर अपने बना बना के लिख देना। ठीक है, जिससे कि जैसे कि क्वेश्चन आता है और आपको उसके बारे में पता ही नहीं है लिखना क्या है, तो आप क्या लिखेंगे। अगर आप थोड़ा पढ़ लेंगे उसके बारे में, उसका थोड़ा आंसर देख लेंगे तो ये होगा, जैसे ये क्वेश्चन आता है तो आप उसको आराम से लिख देंगे बना बना के। ठीक है, कुछ तो नंबर मिल ही जाएंगे आपको, उस क्वेश्चन के बारे में पता ही नहीं है तो आप क्या लिखेंगे। तो पीडीएफ लंबी रहने वाली है, तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि पूरा टाइम दे दो उसको, 10-15 मिनट दे दो। ठीक है, आपकी जो फाइनल टर्म में सारे जो चैप्टर वाइज दिखा रहा हूँ मैं, वो सारे आएंगे। ठीक है, अब जैसे कि ये पार्ट है, ठीक है, आठवां है, तो इसके बारे में थोड़ा बहुत देख लो। ठीक है, इसके क्वेश्चन आंसर पढ़ो, ठीक है, पढ़ लो इनको, समझ लो। मैं समझा नहीं रहा, सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि आपके पास टाइम भी बहुत कम है, ठीक है। और मैं इंग्लिश मीडियम में भी लानी है वीडियो। तो ये जितनी फिलिंग द ब्लैंक्स है, ज़रूरी नहीं है कि सारे एक साथ आ जाए, दो भी आ सकते हैं, तीन भी आ सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन बन के भी आ जाते हैं, ठीक है। तो इन सबको अच्छे से पढ़ लो एक बारी। ये पांचों क्वेश्चन है, ठीक है, ये आंसर है इसका। छठा क्वेश्चन है, सातवां क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखो कितने बड़े बड़े हैं और आंसर देखो। तो यही आपको देखना है और पढ़ना है इसको अच्छे से, ठीक है। मैं इसलिए आपको आराम से दिखा रहा हूँ। अब पार्ट छः आ गया है, तो इसमें है समरी है, ठीक है। अब जो है पार्ट ग्यारहवा आ गया है। तो जितने मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, चैप्टर वाइज दिखा रहा हूँ, आपके पेपर में जो है सारे चैप्टर आ रहे हैं, ठीक है। बट आप थोड़े थोड़े क्वेश्चन पढ़ लेंगे, आंसर पढ़ लेंगे ना, तो आपको बहुत हेल्प मिल जाएगी। और चित्र बनाने के लिए भी आता है, याद रखना, ये भी आ सकता है क्वेश्चन, तो इसको देख लो क्या बोला है, क्या लिखना है आपको, ठीक है। तो बिल्कुल भी ना स्किप मत करना, सारे क्वेश्चन पढ़ो, ठीक है, आंसर दो, पढ़ो, आंसर दो, जो नहीं आता उसको देखो कैसे लिखना है, क्या लिखना है, ठीक है।
इसलिए मैं आपको आराम से दिखा रहा हूँ। और आपके लिए ना और भी वीडियो मैं लेके आऊँगा, कमेंट बॉक्स में चेक कर लेना, ठीक है। देखिए ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ये चित्र बनाने के लिए आता है और इसके बारे में लिखने के लिए भी आता है। तो आप थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ, तो अगर आपको नहीं समझ आ रहा तो बुक में आपके होगा, उसमें तो देख रहे हैं ना, मान-, मानव नेत्र का ये चित्र है। अब पेपर में आता है कि मानव नेत्र का चित्र बनाओ और उसके जो अंग है उसके बारे में लिखो, तो इसको बिल्कुल स्किप मत करना, ठीक है। बाकी क्वेश्चन आंसर है उसको आप सारे देख लो, बस दो चार पेज रह गए हैं और, ठीक है। और भी मैं आपके लिए वीडियो लेके आऊँगा, उसको भी देख लेना, ठीक है। पूरे थर्टी सेवन पेजेस थे। और मिड टर्म का पेपर अगर आप कहेंगे तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगा, ठीक है, आंसर के साथ। नहीं तो कमेंट बॉक्स चेक कर लेना। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, कोई डाउट हो तो पूछ लेना, ठीक है। बाय।